हेलो फ्रेंट्स दस्तो की कॉर्णर पर आपका स्वागत है और मैं आज आपको आप सभी का फेफरिट स्नैक समोसा उसकी रेचिपी शेयर करने वाली हूं चलिए मैं आपको बताती हूं कैसे बनाते हैं समोसा इजी तरीके से समोसा बनाने के लिए मैंने चार बॉयल आलू लिये जिने मैंने रफली मैश किया है और अब हम एक कडाई में ओयल डालेंगे ये तीन 3 टेबल स्पून ओयल है इसमें हम अब साबुत धनिया कोरियंडर सीर्स और जीरा जब जीरा और धनिया क्रैकल होने लगे इसमें थोड़ा सा हम हींग डालेंगे फिर इसमें मैं थोड़े से काजू और किस्मिश लाल रहे हूं यह उप्ष्णल है आपको पसंद तो आप डालिये मुझे अच्छे लगते स्ली में डाल रहे हूं अब मैं इसमें फाइनली चॉप ग्रीन चिली और लंबा जिंजर डालूंगी जो एक इंच का टुकड़ा मैंने लंबा लंबा कट किया है अब मैं इसमें थोड़ा सा पनीर डालूंगी यह करीबन सत्तर से हस्ती ग्राम है यह उप्ष्णल है आप डाल भी सकते हो और नहीं भी पनीर को हल्का सा बुनने के बाद एक 30 सेकंड के बाद इसमें मैं मैं पटेटो डालूंगी अपने इसमें धनिया पाउडर डालूंगी यह करीबन दो टी स्पून है पिर मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर और एक टी स्पून सॉफ़ड़ डालूंगी लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के अकोर्डिंग राल लेए आपको जादे स्पाइसी चाहिए तो जादे मिर्च जाल सकते हैं अब सॉल्ट एड़ करूंगी सॉल्ट अकोर्डिंग तो यह टेस्ट अब मैं इसमें गरम मसाला एड़ करूंगी वन टी स्पून और एक वन टी स्पून अमचूर पाउडर आप इसकी सगे अगर आपके पास अनार्दा ना एविलेबल हो तो वो डालिए उसका टेस्ट पह मेरे पास अभी नहीं हैं अब हम इसे सब को मिक्स करेंगे अब मैं अब मैं थोड़ी से हरी मतर डालूँगी और अब मैं इससे मिक्स करेंगे देखिया हमारी समँसों की फिलंग तेयार है इस में मैं थोड़ा सा फरा दन्या डालूंगी और इसको मिक्स करके एक साइट में रख देंगे अब समोसों के कवर के लिए पैले फिलिंग बनाई थी, अब कवर के लिए मैंने आधा किलो मैदा लिए और इसका रेशिय होता है एक किलो मैदा के लिए 200 ml oil, इसके अंदर जो मोवन पड़ना है मैंने आधा किलो मैदा लिए तो मैं 125 ml यानि 125 ml इसमें oil डालूंगी अब इसमें नमक डालेंगे नमक ध्यान से डाना आलू में भी है तो हम थोड़ा नमक डालेंगे इसमें तेज नहीं होना चाहिए अब इसमें हम अजवेन डालेंगे, अजवेन को हाथ पे रखके, थोड़ा सा क्रश करके तो साथ डालेंगे, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है अब हम ओयल नमक और अजवायन मैदा सब को एक साथ मिक्स करेंगे यह अच्छे से मिक्स होना चाहिए और जब यह मिक्स हो जाएगा तो आप हाथ में लेंगे तो एक मुठी में बंद होना चाहिए देखे इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स करना है और फिर आप हाथ में लेंगे तो ऐसे मुठी बननी चाहिए तो मतलब आपके इसके अंदर और बराबर है हम इस डो को थोड़ा निवाया पानी ल्यूकोम वाटर से बनेंगे ठंडे पानी से नहीं में लेंगे और यह बहु जाए सब थोड़ा मीडियम रखेंगे इसको सॉफ्ट रहना चाहिए बस देखे अब हमारा डो रेडी है हम इसको 15 में ट्रैस्ट के लिए रखेंगे देखे ऐसे सॉफ्ट होना चाहिए बस अब डो रेडी है अब हम इसके पेड़े बनाएंगे रोटी का जितना आता लेते इससे डबल लेंगे क्योंकि हम एक रोटी से दो समोसे बनाएंगे ऐसे हम बना के पीड़े तयार कर लेंगे तरह से बेलेंगे थोड़ा लंबा और देखे बहुत पतला रोटी जैसा भी नहीं चाहिए और एक दम मोटा मीडियम साइज का है देखे कितना कैसा है यह इस तर से फोल्ड करेंगे हलका सा मार्क करेंगे इसमें से हम एक में से दो करेंगे इसको उस मार्क पे से कट कर देंगे यह हमारे दो समों से बनेंगे इसमें से इस तरह से फोल्ड करेंगे मैंने कटोरी में पानी लिया है इसके हाफ पे हम पानी लगाएंगे इसको इस तरह से पक से थोड़ा दबाएंगे और यह कॉन बन गया देखें अब इसके अंदर हम इसकी फिलिंग भरेंगे हम फिलिंग लेंगे और इसके अंदर डालेंगे अब इसके चारो तरफ हम पानी लगाएंगे और इसको इस पर बन कर देंगे थोड़ टाइट से दबा के बन करना फिर इसको हाथसे से दबा देंगे और इसे रखेंगे और ऑईल है ना गैस लो होनी चाहिए बहुत जादा गरम नहीं है दूसरे तरीके का फोल्ड़ आपको बता रहें इस पर इधर की साइड पानी लगाना पहले हमने इधर हाफ पे लगाए था आप दूसरे साइड हाफ पे लगाएंगे और इसको हाफ से जाधे दर रखेंगे फिर इसको इस तरह से इसको ओवर्लेप करेंगे और इसे बंद करेंगे देखिए इसकी शेप थोड़ा डिफ्रेंट शेप है अब हम इसमें इसकी फिलिंग डालेंगे आप अब हम इसके कोनों पे पानी लगाएंगे और इसको ट्विस करेंगे फिर इसके साथ इसको चिपकाएंगे और इसको बंद कर देंगे यहां से प्रेस करेंगे जा से इसको जोड़ा है देखिए अलग शेप है थोड़ी देखिए दोनों तरह की शेप में डिफ्रेंस ये जो मैंने आपको पहले सिखाया था और ये दूसरा वाला देखिए हमारी समोसे अब सिख गये हैं हम इनको ओयल से बाहर निकालेंगे और ये लाइट ब्राउन कलर हो गया है इनको निकालके हम रखेंगे टीशू पेपर कर देखिए हमारे समोसे रेटी हैं खाने के लिए इसकी चाट बनाएंगे इसको इस तरह से क्रश करेंगे इसके ओपर थोड़ी सी दभी थोड़ी इमली की चटनी थोड़ा सा नमक दही की वज़े से थोड़ा सा रेट चिली पावडर थोड़ा सा गरम मसाला और ये हरी चटनी और लास्ट में थोड़ी ओनियन हरी मिट्च और ये आपकी चाट रेड़ी है आपको अपको मेरे वीडियो रेसीप्य पसंद आई होगी और क्रिकल करे लाइ youngestे संवोता ये पीर संवोस्य शेन प्राइबं अगर मेरी वीडियो कर को और मेरे चैनल को सबस्क्राइब मे नौहरकिशन के लिए बाइन आइकन परस्क ना भूली श्यूत